भगवान श्री कृष्ण का नाम किसने नहीं सुना? और गीता, शायद 50% लोगों के घरों में गीता रखी हो। तो भगवान श्री कृष्ण और गीता का नाम जैसे ही दिमाग में आता है तो इस विषय को हम धर्म से जोड़ देते हैं और ये धार्मिक विषय हो जाता है। हमारे आध्यात्म के क्षेत्र में जितने भी विषय हैं वो सब धर्म से जुड़े हुए हैं और धर्म का मतलब हम नहीं जानते हैं। आज हम बात करेंगे श्री कृष्ण और महाभारत की, कि श्री कृष्ण कहते हैं विष्णु के अवतार थे। अब अवतार तो हम लोग भी हैं। जब ये विषय आता है कि श्री कृष्ण और श्री राम विष्णु के अवतार थे, तो मैं बता दूं कि हर मनुष्य उसी परमपिता परमात्मा का अवतार है, क्योंकि परमपिता परमात्मा की मर्जी के बिना यहाँ कोई जन्म ले नहीं सकता। फर्क सिर्फ इतना है कि कुछ लोगों ने, जिन्होंने अपने जीवन के सत्य को समझा, धरती पर जन्म लेने के उद्देश्य को समझा और उस उद्देश्य की पूर्ति के लिए पूरा जीवन खपा दिया, वो लोग भगवान कहलाए और उन्होंने पूरे समाज को, इस भूमंडल के सभी लोगों को एक संदेश दिया। आज भी जब हम महाभारत या गीता की बात करते हैं तो उसको इतना हल्के में लेते हैं कि हम तो गीता को अपना धर्म ग्रंथ मानते हैं। मानते हैं आप? वो धर्म ग्रंथ क्यों लिखा गया? श्री कृष्ण ने सत्य एवं धर्म की स्थापना के लिए क्या-क्या किया? क्या ये गीता सिर्फ पढ़ने का ग्रंथ है या अपने जीवन में अनुसरण करने की का विषय है? बहुत से लोग श्री कृष्ण के भक्त हैं, प्रतिवर्ष वृंदावन मथुरा की परिक्रमा करते हैं, कृष्ण मंदिर का दर्शन करने जाते हैं और आ जाते हैं। ये जो महापुरुष हुए हुए हैं या ये जो धर्म ग्रंथ लिखे गए हैं, इनके पीछे एक मकसद है, एक कहानी है। श्री कृष्ण ने जितना भी जीवन जिया वो किसके लिए जिया, क्यों जिया? यह महाभारत लिखने वाले कवि ने महाभारत जैसा विशाल ग्रंथ क्यों लिखा? हमें वहाँ पहुँचना है।
तो हमें कुछ सीखना है। अगर मैंने श्री कृष्ण का नाम सुन करके उनसे कुछ सीख लिया, जैसे श्री कृष्ण जब भी नाम आएगा तो श्री कृष्ण को देखिए आप, कुरुक्षेत्र में महाभारत के युद्ध में कौरव और पांडव दो लोग हैं और ये सब एक ही परिवार है। लेकिन दुर्योधन अपने पिता के पुत्रों को, यानी अपने चचेरे भाइयों को, अपने राज्य की संपत्ति पर सुई की नोक के बराबर हिस्सा देना नहीं चाहता। उस बात को लेकर के श्री कृष्ण ने कई बार हस्तिनापुर का विजिट किया और मान मनौवल की नहीं माने। अंत में पूरी कहानी आपको बताऊंगा, लेकिन महाभारत का युद्ध हुआ। जब युद्ध में दोनों सेनाएं आमने सामने हैं तो अर्जुन देख रहे हैं, अर्जुन के सारथी हैं श्री कृष्ण, और अर्जुन देख रहे हैं कि मेरे सामने तो मेरे गुरु हैं, पिता हैं, चाचा हैं, भाई हैं, और मैं इनको अपने धनु धनुष से मारूंगा, और गांडीव रख दिया। यहां से शुरू होता है श्री कृष्ण का उपदेश। श्री कृष्ण ने क्या कहा? चूंकि ये जो गीता है ये धर्म और सत्य की स्थापना के लिए है। श्री कृष्ण ने अर्जुन को एक ही चीज बोली, हालांकि उनको समझाने में बहुत समय लगा, लेकिन विषय केवल इतना था कि हे अर्जुन, मनुष्य इस पृथ्वी पर सत्य एवं धर्म की स्थापना के लिए आया है। असत्य और अधर्म के मार्ग पर अगर तुम्हारा अपना पिता, तुम्हारा अपना भाई, तुम्हारा अपना गुरु भी क्यों ना हो, तो गांडी उठाओ और उसका वध करो। यहां मुझको क्या शिक्षा मिलती है कि जब धर्म और सत्य का विषय आएगा तो फिर हम भाई भतीजावाद छोड़ देंगे, फिर मेरा कोई भाई नहीं है, कोई भतीजा नहीं है। तो मित्र, ये जो महाभारत है या जो श्री कृष्ण का उपदेश है, उससे मुझे क्या सीखना है? श्री कृष्ण जन्म लिए थे और वो बहलिया से मारे गए और वो चले गए। अब श्री कृष्ण की पूजा, वो व्यक्ति तो है नहीं इस संसार में, वो व्यक्ति यहां नहीं है। अब हम श्री कृष्ण के भक्त, श्री कृष्ण की पूजा, ये बहुत गंभीर विषय है। श्री कृष्ण के भक्त होना, श्री कृष्ण की पूजा करने का मतलब है कि उनके द्वारा जो आदर्श स्थापित किए गए थे, उनके जो निर्देश दिए गए थे, उनका अपने जीवन में अनुसरण करिए।
अन्यथा अगर ये आप नहीं ध्यान दिए तो श्री कृष्ण की भक्ति में लोग जानते हो क्या क्या कर रहे हैं। श्री कृष्ण जिसको अपने जीवन में फुर्सत ही नहीं मिली, बचपन काल में तो कंस उनका मामा उनको मारने के लिए फिरता रहा, वो बचते रहे। जैसे ही बड़े हुए तो नंद बाबा की गाय चराने लगे, और, और जैसे ही बालिग हुए हैं वो, बालिग यानी समझदार जब हुए हैं, तो ये कौरव पांडवों की सुलह कराने में बिजी हो गए। जब सुलह नहीं हुई और बड़े हुए तो फिर महाभारत का युद्ध में अर्जुन के रथ के सारथी बने। श्री कृष्ण को रासलीला रचाने की फुर्सत कब मिली? श्री कृष्ण को तालाब में नहाती हुई गोपिकाओं के वस्त्र चुरा करके और पेड़ पर चढ़ने की फुर्सत कब मिली? एक भजन आया है, श्याम चूड़ी बेचने आया, जिसको मैं भगवान मानता हूं अपना, जिसको मैं आदर्श मानता हूं अपना, उसके घिनौने चरित्र का चित्रण बुरी तरीके से किया जा रहा है। ये खेल है हिंदू आस्था के प्रति। हम उसको भक्ति मानते हैं और वो हमारी आस्था के साथ एक खिलवाड़ चल रहा है और हम इस विषय को समझ ही नहीं पाते। तो मित्र, मैं तो साफ-साफ कहता हूं कि जो कृष्ण का भक्त है, जो श्री कृष्ण का भक्त है, उसको जीवन में एक चीज़ तय कर लेनी चाहिए कि मेरा संपूर्ण जीवन सत्य और न्याय के लिए होगा, सत्य और धर्म की स्थापना के लिए होगा। असत्य को छोड़ देना है, अधर्म को त्याग देना है। यही महाभारत में कुरुक्षेत्र के मैदान में श्री कृष्ण ने अर्जुन को समझाया। तो ये जो काव्य है उससे हमें कुछ सीखना है। अगर हम पूरी, पूरी गीता का अध्ययन करते हैं तो देखिए कुछ बिंदु, बहुत बड़ा ग्रंथ है, उसको पढ़ने में बहुत दिन लगते हैं। मैं तो यहाँ आपको 20 मिनट में कुछ चीज़ बताना चाहता हूँ, 20 मिनट में कितनी चीज़ बता सकता हूँ, छोटी सी चीज़ बता सकता हूँ, कुछ चीज़ें मैं बताता हूँ। अगर महाभारत या गीता को आप पढ़ेंगे और समझेंगे तो कहानी कहाँ से शुरू हुई कि कौरवों, कौरवों ने यानी दुर्योधन ने अपने भाइयों को हिस्सा देने से मना कर दिया, यानी कि उनकी हिस्से की जो प्रॉपर्टी थी उस पर भी कब्जा कर लिया और कहा मैं नहीं दूंगा। तो आपको जो गीता है वो सिखाती है कि किसी के अधिकार नहीं छीनना। अब आपको अपने जीवन में देखना कि आप किसी के अधिकार तो नहीं छीन रहे। अभी तो गीता का पाठ करने वाले बहुत सारे लोगों के अधिकार छीन के बैठे हैं। किसी के अधिकारों पर डाका नहीं डालना, जिसके जो अधिकार हैं उसको मिलने दो, आप अपने अधिकार क्षेत्र में रहिए। गीता हमको ये सिखाती है। किसी का उपहास नहीं उड़ाना। द्रौपदी ने दुर्योधन का उपहास उड़ाया था। महाभारत होने का एक रीजन ये भी है। महाभारत होने के कारण समझिए, इतना बड़ा युद्ध जिसमें विशाल धन हानि, जन और धन की हानि हुई, उसका रीजन समझना है। अगर दुर्योधन पांडवों के अधिकारों को नहीं छीनता तो महाभारत नहीं होता। अगर द्रौपदी दुर्योधन का उपहास नहीं उड़ाती तो शायद महाभारत नहीं होता। पुत्र मोह में अंधा नहीं होना। अगर धृतराष्ट्र चाहते तो महाभारत नहीं होता। जुआ नहीं खेलना, और खेलना भी तो अपनी सीमाओं में रह के खेलना है। जैसा कि आप जानते हैं, इंद्रप्रस्थ जब बस गया, रच गया, सज गया, तो हस्तिनापुर से भी ज्यादा वैभवशाली हो गया। अब दुर्योधन को फिर लालच आया तो अपने शकुनी मामा के साथ मिलकर के और पांडवों को द्रुत कीड़ा में फंसा लिया। अब यहां पर हमको क्या शिक्षा मिलती है? पांडव जो सात्विक विचारधारा के हैं, कई बार वो भी फंस गए। क्या फंस गए? जुआ खेलना था, एक शौक के लिए खेलना था, अपने भाई के साथ खेलना था, तो जुए की एक सीमा थी। जुए में आप अपना मुकुट हार सकते थे, अपना हाथी घोड़ा हार सकते थे, अपना महल हार सकते थे। जुए में अपने भाइयों का दांव लगा देंगे, जुए में अपनी पत्नी का दांव लगा देंगे। आज यही हो रहा है, बहुत सारे लोग जुए में जाने क्या क्या हार जा रहे हैं। तो महाभारत हमको सिखाता है कि जुआ नहीं खेलना, और अगर खेलना है तो अपनी लिमिट में रह के खेलना है। स्त्री का अपमान नहीं करना। एक स्त्री ने एक पुरुष का उपहास उड़ाया था, मिस्टेक हो गई, लेकिन पुरुष का क्या कर्तव्य है? अगर हमारा किसी स्त्री ने उपहास उड़ा दिया तो मैं भी अपनी विचारधारा वैसी कर लूंगा। तो अब स्त्री ने जब द्रौपदी ने दुर्योधन का उपहास उड़ाया तो दुर्योधन ने द्रौपदी के साथ क्या किया, वो चीज बता रहा हूं। तो स्त्री का अपमान नहीं करना। और कुरुक्षेत्र के मैदान में जो हुआ दुनिया ने देगा। श्री कृष्ण एक ही चीज कही कि हे अर्जुन, तुम यहां, तुम या हम या हर व्यक्ति धर्म एवं सत्य की स्थापना के लिए जन्म लिया है। और आप याद करना, गीता पर नज़र डालना, जितनी कहानी सुनी हुई है उस पर नज़र डालना कि जो जो व्यक्ति आप जिनकी जिनकी पूजा करते हैं, जिनको जिनको अपना आदर्श मानते हैं, उन सभी आदर्शों ने सत्य एवं धर्म के साथ खड़े रह करके जीवन जिया। तो क्या सीखना है हमको? अगर श्री कृष्ण मेरे आदर्श हैं, अगर श्री कृष्ण की मैं पूजा करता हूं, अगर श्री कृष्ण को भगवान मानता हूं, तो श्री कृष्ण के द्वारा दिए गए जो निर्देश हैं, पूरे निर्देशों का पालन नहीं कर सकते मत करिए, लेकिन गीता पढ़ना, गीता रखना, भगवत कथा सुनना, भगवत कथा कराना और अपनी मर्जी से जीवन जीना, ये नहीं चलेगा मित्र। हमको तय करना पड़ेगा। अगर आप श्री कृष्ण के भक्त हैं तो धर्म एवं सत्य की स्थापना के लिए आपको दो कदम चलने की ज़रूरत है। अगर आपने ऐसा कर लिया, मत पढ़िए गीता, मत जपिए जो है श्री कृष्ण के भजन, क्या फर्क पड़ता है। और अगर आप ऐसा नहीं कर पाते तो पढ़ते रहिए गीता। 20 साल की उम्र से पढ़ना शुरू किया और मरते दम तक पढ़ा, लेकिन आपको हासिल कुछ भी नहीं होगा। नमस्कार।